Good morning dear kids. How are you? I hope all are fine. हमने इंग्लिश टू में chapter number six use of he and she read किया था। ही कब यूज़ होता है? जब कोई मेल पर्सन हो। मेल मीन्स जब कोई लड़का हो, किसी आदमी का नाम हो, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? ही। एंड she, शी कब यूज़ करते हैं? जब कोई फीमेल पर्सन हो। फीमेल मीन्स लड़की, और जैसे कोई गर्ल है, उनकी मम्मी है, तो उनके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? शी। इसमें आपको वीडियो मैंने सेंड किया था। अब सॉल्यूशन है true and false. True means सही, फॉल्स मीन्स गलत। Maya is elder. Elder means क्या होता है? बड़ा। तो माया जय से बड़ी है ना, तो उसके लिए हम क्या आंसर लिखेंगे? True. Jay is younger. Younger means छोटा। जय माया से छोटा है, तो इसमें क्या जय इज यंगर, जय छोटा है, तो हम आंसर क्या लिखे? जय, जय तो छोटा ही है, तो उसका आंसर क्या होगा? ट्रू। माया इज यंगर. अब इसमें क्या माया जय से छोटी है? नो, क्योंकि माया इज एल्डर, तो आंसर क्या होगा? False. Jay study in class first. आपने रीडिंग की ना चैप्टर, तो उसमें जय कौन सी क्लास में था? फर्स्ट। तो इसमें भी क्या बोला है? Jay study in class first, तो true. Maya study in class first. Jay और माया दोनों एक क्लास में थे? नो, क्योंकि माया जय से बड़ी थी और जय छोटा था, तो वो उससे एक क्लास बड़ी, ज़्यादा क्लास बड़ी क्लास में होगी। तो Maya study in class second या फर्स्ट लिखा, तो आंसर फॉल्स। इसी तरह फिलअप्स आपको करना है। अब नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं seven, use of he has and she has. अब आप मेरे को बताओ ही कब यूज़ करते हैं? जब कोई मेल पर्सन हो, मेल मीन्स बॉय, आप जैसे आप हो, जो भी बॉय हैं उनके फादर है, ग्रैंडफादर है, अंकल है, उनके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? ही। और शी, आ, जो गर्ल है, आप मदर है, ग्रैंड मदर है, आंटी है, तो उनके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? शी। अब है ही हैज़। ही हैज़ मतलब कोई भी बॉय के पास कोई चीज, जैसे नमन, नमन है, उसके पास पेंसिल है, तो हम बोलेंगे ही इज नमन, यह नमन है। ही हैज़ अ पेंसिल, उसके पास क्या है? पेंसिल। ही हैज़ मतलब उसके पास। तो जब कोई बॉय के पास कोई चीज़ होगी तो हम ही हैज़ यूज़ करेंगे। Okay. She has, she has मतलब कोई गर्ल है, उसका नाम पूजा, पूजा है, तो हम बोलेंगे शी इज पूजा, यह पूजा है। शी हैज़ अ डॉल, उसके पास क्या है? डॉल। तो शी हैज़ मतलब उसके पास। ओके, जब हम चैप्टर रीडिंग करते हैं, एच ई ही, I S is S H I V A M Shivam. He is Shivam. He is Shivam means जो ये बॉय है, उसके हाथ में जो बॉल है वो कौन है? शिवम। तो हम क्या बोलेंगे? He is Shivam. यह शिवम है। He is a boy. यह कौन है? लड़का। तो हम बोलेंगे यह लड़का है। He has a ball. He has आया, ये लड़का है तो उसके लिए क्या आया? He has. He has a ball. उसके पास क्या है? बॉल। हम ये क्या बता रहे उसके पास, तो उसके लिए क्या लगाया? He has. Okay, next, she is Tania. ये लड़की है तो उसके लिए हमने क्या यूज किया? She. She is Tania, यह तानिया है। She is a girl, यह लड़की है। She has a doll. She has a doll. She has क्यों यूज किया? क्योंकि हम बता रहे हैं कि उसके पास डॉल है, उसके पास, तो उसके लिए ये लड़की है तो उसके लिए सी यूज यूज किया। शी हैज अ डॉल, उसके पास क्या है? Doll. Third, she is Shreya, यह श्रेया है। शी इज अ गर्ल, यह लड़की है। शी हैज अ बुक, क्योंकि ये लड़की है उसके लिए शी हैज यूज हुआ। शी हैज अ बुक, उसके पास क्या है? बुक। फिर नेक्स्ट पिक्चर किसकी है? बॉय की। तो बॉय के लिए हम क्या यूज करेंगे? He. He is Devin, sorry, he is Devin. He is a boy. ये क्या है? एक लड़का है। He has a cup. अब क्या बता रही, जो बॉय है उसके पास क्या कप है, तो ये बॉय है तो उसके लिए क्या यूज हुआ? He has. He has a cup. ठीक है, अब next exercise, true and false. Devin is a girl. जो डेविन है वो गर्ल है, आप पिक्चर में देखो क्या है वो? बॉय। तो आंसर क्या होगा? False. Shivam is a girl, ये आपको नाम के थ्रू पता है, शिवम, शिवम तो एक लड़के का नाम है, तो यहाँ क्वेश्चन क्या है? Shivam is a girl, false. Shreya is a girl, Shreya तो एक लड़की का नाम है और इसमें श्रेया इज आंसर भी दिया, शी इज ए गर्ल, तो Shreya is a girl, true. Tania is a boy, false. Devin has a cup, तो डेविन के पास क्या है? कप है, तो ये आंसर क्या होगा? True.
Fill ups Shivam dash a ball. आपने जब चैप्टर रीड किया तो शिवम डैश अ बॉल, तो हम उसके पास के लिए क्या यूज़ करेंगे? क्योंकि यहाँ शिवम नेम आ गया तो हम ही यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पे उसका नाम आ गया शिवम, तो हम फिलअप में क्या करेंगे? Shivam has a ball. Shivam के पास क्या है? बॉल। फिर है dash is Tania. Dash is Tania. Tania कौन है? गर्ल है, तो गर्ल के लिए हम क्या यूज करेंगे? She. She is a, she is girl Tania. Shreya is a dash. Shreya कौन है? गर्ल या बॉय? गर्ल, तो हम लिखेंगे Shreya is a girl. Devin, Devin has a cup. Devin के पास क्या था? Cup. Tania dash a doll. Tania के पास क्या है? डॉल है, तो उसके पास के लिए यहाँ पे तानिया नेम आ गया तो सी नहीं यूज करेंगे। Tania has a doll. अब नोटबुक वर्क है। Who is Shivam? Question one है who is Shivam. Question one, who is Shivam? Shivam कौन है? Shivam is boy. Shivam एक लड़का है। Question second, what has Shivam got? What has, has कब यूज होता है? उसके पास। गॉट मीन्स उसके पास। शिवम के पास क्या है? Shivam got a ball. Third, who has a doll? किसके पास डॉल है? आपने जब रीडिंग की तो किसके पास डॉल थी? तानिया। तो आंसर में हम लिखेंगे Tania has a doll. Question four, what has Shreya got? Shreya के पास क्या है? Shreya got a book. Shreya के पास बुक है। Question five, who has a cup? Devin has a cup. Devin के पास क्या है? कप। इसी तरह आपको वर्कबुक का वर्क और नोटबुक का वर्क नोटबुक में फिल करना है।